Hello car आज मैं आपके लेके आऊँ 2013 मॉडल की साइन, जो कि है मेरी, यानी मैं इसे अभी ऑन कर रहा हूँ फ़िलहाल में। आज करने वाले हैं साइन का ऑनरशिप रिव्यू वीडियो। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, इसे मेरे पापा ने ख़रीदे थे 2013 में, जो कि है मार्च का मॉडल। इसे पापा ने ही अभी तक ऑन किया था। मैं अभी पिछले कुछ सालों से इसे चला रहा हूँ। जैसे ही मैं 18 प्लस हुआ तभी मेरे पापा ने मुझे दिया था। इसमें मिलता है हमें 125 सीसी की पावर, 125 सीसी इंजन है जो कि, और हमें माइलेज मिल जाता है अभी। इसके बाद भी यदि मैं इसको फुल मेंटेनेंस में रख रहा हूँ तो अभी भी साठ बासठ का एवरेज टैंक टू टैंक निकाल के देती है मुझे। और यदि इसकी पावर की बात करूँ, इस गाड़ी ने आज तक मुझे दस साल करीब करीब हो गए हैं, बट आज तक कभी भी इसने कहीं पे भी मुझे धोखा नहीं दिया है और ना ही कुछ किया है। कहीं पे भी कोई भी चढ़ाई हो, कैसी भी चढ़ाई हो, कुछ भी तरीके से हो, गाड़ी ने अपना परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बेस्ट दिया है। सो फ्रेंड्स, यदि साइन के साइड प्रोफाइल की बात करें तो एकदम अट्रैक्टिव लुक है, एकदम सिंपल सोबर लुक है। कोई भी एजेड पर्सन हो या कैसा भी पर्सन इसे एक बार में पसंद करता है और बहुत ही ज़्यादा क्लासिक डिज़ाइन में आती थी साइन उस समय भी। अभी तो फिलहाल इसकी डिज़ाइन वगैरह चेंज हो चुकी है, cb shine आ रही है अभी भी, लेकिन थोड़ा सा चेंज हो गया है इसमें मॉडल का लुक। कि मैं पॉजिटिव की बात करूँ तो पॉजिटिव बहुत कुछ है भाई इसमें, यानी ऐसा है बताना डायरेक्ट बता नहीं पाऊँगा आपको। जो फील मैंने लिया है इस गाड़ी के साथ में वो एग्जैक्टली आपको वीडियो में बताना वो पॉसिबल नहीं है। यदि आप कोई भी साइन ऑन करते तो ये चीज़ आपको पता होगी कि इसमें कैसी पावर रहती, क्या रहता है। अब यदि इसकी पावर की बात करूँ तो जैसा कि मैं आपको बताया था, इसने कहीं मुझे धोखा नहीं दिया, कुछ नहीं। और पॉजिटिव चीज़ मेरे को वही लगती कि अभी तक यदि इसमें अपन तीन बंदे या तीन पर्सन कोई भी बैठा है, उसके बाद भी यदि चढ़ाई हो या कुछ भी हो, एकदम प्रॉपर वे में, ऐसा नहीं कि कहीं अटक रही है कुछ, कोई दिक्कत नहीं दी है गाड़ी ने, एकदम बेस्ट परफॉर्म की है। अब जैसे इसकी बात करूँ एवरेज की, तो एवरेज को लेकर तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि यार इतने मेंटेन के बाद में भी यदि मेरे को साठ बासठ दे रही है दस साल में भी, तो यार सफिशिएंट है, और इससे क्या ही लूँगा मैं। एकदम परफेक्ट गाड़ी है, बी एस थ्री गाड़ी थी। अब इसकी नेगेटिव की बात करूँ तो नेगेटिव इसमें कुछ भी नहीं है, बस हाँ हल्की सी एक नेगेटिव प्रॉब्लम ये रहती है, इसकी चैन जो है कितनी बार भी टाइट करा लो, यदि लॉन्ग रन जा रहा है तो ढीली होती है, क्योंकि इसका चैन का जो डिस्टेंस है, चैन का डिस्टेंस थोड़ा सा ज़्यादा है बाकी गाड़ियों के मुताबिक। इसके लिए इसकी चैन थोड़ी सी यानी टाइट वगैरह की बहुत ज़्यादा यानी मांगती है कि टाइट होना चाहिए। सौ डेढ़ सौ किलोमीटर के आसपास में ये टाइट करना इसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाती है टाइट करने की। बाकी इसमें नेगेटिव पॉइंट ऐसा मुझे कुछ लगा नहीं है अभी फ़िलहाल में। बात करें इसके टायर की, तो मैंने एक बार अभी सात साल में चेंज किया है इसका टायर, अभी एक या डेढ़ साल ही हुआ है, आगे पीछे दोनों टायर मैंने चेंज किया, एम आर एफ की डाला हूँ इसमें।
इसमें हमें मिल जाते हैं अठारह इंची के टायर, यहाँ पे देख रहे होगे अस्सी सौ अठारह एम सी सैंतालीस पी लिखा हुआ है ना, सैंतालीस पाउंड तक इसकी हवा रहती है। यहाँ पे मिल जाता है हमें अलॉय व्हील। अब जैसे इधर की बात करें तो यहाँ पे मिल जाता है लेग गार्ड, हर गाड़ी का सेम रहता है। इसमें सिर्फ मैं मैंने बहुत सारे ऐसे तो मॉडिफिकेशन कराए थे इसमें। यदि आपने मेरी स्टार्टिंग की वीडियो देखी होगी उसमें यहाँ पे एलईडी लाइट वगैरह भी लगाया था मैंने, बहुत सारे चेंजेस किए थे इसमें, अलार्म वगैरह भी लगाया था। बट अब मुझे सिंपल गाड़ी ज़्यादा बेस्ट लगती है, इसलिए सिर्फ मैं यहाँ पे हैजार्ड लाइट वगैरह भर ऑन रखा हूँ, ये भर रखा हूँ एक मॉडिफिकेशन में, बाकी कुछ ज़्यादा ऐसा रखा नहीं हूँ मैंने इसमें। उसके बाद मैं यदि इधर साइड की बात करूँ तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, बस यहाँ पे सेल्फ वगैरह है जो कि सेल्फ गाड़ी है। उस समय में ये पड़ी थी मेरे को बासठ हज़ार की, अब तो खैर एक लाख के आसपास पहुँच गई है गाड़ी की। अब चेंजेस भी उतने खासे आ चुके हैं अच्छे खासे। अगर पीछे के टायर की बात करूँ तो पीछे भी अठारह इंची के ही टायर मिल जाते हैं, सेम प्रोफाइल के टायर आते हैं, बस थोड़ा सा चेंजेस रहते हैं। पीछे ये मैंने ऑफ रोडिंग टायर लगाया हुआ है भाई, ये रहा अपना यूट्यूब चैनल का नाम, जो कि ये तो रहेगा ही ऑब्वियसली है। अब यदि ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ इसमें यदि बात करूँ मैं तो थोड़ा सा सीट कवर में चेंजेस किए, जो कंपनी फिटेड आते वैसा नहीं है, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन वाले मैंने लगवाया है, ये कुशनिंग के लिए लगा दिए थे थोड़ा सा। चलो ये तो बात हुई शाइन के लुक और टायर वगैरह से लेके। अब मेन जो बात आती है कि इसकी सर्विस कॉस्ट मुझे कितनी पड़ जाती है। चार सर्विस तो मुझे फ्री मिली थी जो कि मैं एजेंसी में करवाया, बट वही एजेंसी में जाकर ज़बरदस्ती मेरे को लेबर चार्जेस देना नहीं था, इसलिए मैं इसकी सर्विस बाहर अपने सामने ही करवाता हूँ, जो कि मैं इसका ऑयल चेंज करवाता हूँ, फ़िल्टर फ़िल्टर तो मैं पाँच सात हज़ार में चेंज करवाता हूँ, इसका स्पार्क प्लग मैं दस हज़ार किलोमीटर में चेंज कर देता हूँ। अभी मैंने आपको बताया नहीं कि कितनी चली है, अभी गाड़ी चली है मेरी तेईस हज़ार उनपचास किलोमीटर चली है, ज़्यादा नहीं चली है, मैं मानता हूँ तेरह साल के मुताबिक, यानी सॉरी दस साल के मुताबिक नहीं चली ज़्यादा गाड़ी, बट फिर भी ठीक है, सफिशिएंट है, इतनी भी गाड़ी मेंटेन्ड है तो थोड़ा बहुत तो होगा। बाकी अगर इसकी सर्विस कॉस्ट की बात करूँ तो मुश्किल से मुझे पाँच सौ साढ़े पाँच सौ का खर्चा आता है, ज़्यादा का नहीं आता, जो कि मैं इसमें डालता हूँ विडॉल का गोल्डन वाला ऑयल, जो कि अभी बी एस सिक्स इंजनों में लगता है, वो पड़ जाता है मुझे साढ़े तीन सौ का, और एक सौ दस के आसपास का फ़िल्टर आता है, स्पार्क प्लग आ जाता है नब्बे सौ के आसपास का, जो कि चैम्पियन वगैरह का यूज़ करवाता हूँ मैं। बाकी लुब्रिकेंट वगैरह जो रहता है नॉर्मल हवा चेकअप वगैरह, यानी पाँच सौ साढ़े पाँच सौ के अंदर में एक सर्विस हो जाती है, जो कि पाँच सात हज़ार वाली रहती है। लेकिन यदि जो मैं इसके अक्सर पंद्रह सौ में इसके यानी ऑयल चेंज कर देता हूँ, वो सर्विस मुझे चार सौ रुपये की पड़ती है, ज़्यादा की नहीं पड़ती, सिर्फ मुझे ऑयल का खर्चा लगता है। बाकी जो लुब्रिकेंट वगैरह रहता है, जो लेबर रहती है, चार सौ साढ़े चार सौ के अंदर में मेरा पूरा काम हो जाता है। यदि यही सर्विस मैं कंपनी यानी सर्विस सेंटर में करवाऊंगा तो मुझे सात सौ साढ़े सात सौ के आसपास पड़ जाती है। इसके लिए मैं इसे बाहरी सर्विस कराना ज़्यादा बेस्ट समझता हूँ और बहुत बेस्ट भी करता है बंदा मेरा जो है सर्विस वाला। देख लो तेईस हज़ार उनपचास किलोमीटर ही चली है। फ्रेंड्स ये थी मेरी शाइन की रिव्यू वीडियो। तो वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। इसके बाद में जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो आएगी शाइन के साथ में ऑफ रोडिंग की वीडियो। तो वीडियो को लाइक करना यदि पसंद आई होगी तो, और चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लेना और दोस्तों के साथ शेयर करो यार। हम लोग आपके लिए इतनी मेहनत करते तो थोड़ा आप भी सपोर्ट करो, और कैसी वीडियो लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो कि रहने वाली इसकी ऑफ रोडिंग पे। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।